अबिप पुलवामा हमला हुआ तो भारत के वीरों ने जो काम किया ऐसा काम दसकों तक कभी नहीं हुआ है हमारे वीरों ने आतंकियों को उनके घर में गुश करके मारा है आतंकियों को उनके सरपरस्तों को भारत से इस तरह के जबाब की उम्मिद नहीं थी वे सोच रहे थे कि मोदी ने पहली बार सर्जिकल स्टाइक की तो दिसिर बार भी ऐसा ही कुछ करेंगे और इसलिए उन्होंने क्या किया सीमा पर बड़ा तैनाती कर दी टैंक लाकर कर पता नहीं क्या क्या रख दिया उन्होंने यहां सारी सजावट कर दी हम उपर से चले गए यात करिए साल 2010 में फूरे में एक बेकरी में बंदमाका हुआ उसी साल 12 नसी में दसास मंबे एक घाट पर बंदमाका हुआ यात करिए साल 2011 में मुंबई में फिर आतंकी हमला हुआ आपेरा हाउस जावरी बाजार दादर में बंफटे फिर उसी साल 2011 में दिल्ली हाइकोट के सामने भी बंफटा इसी तरह साल 2013 में हैजराबाद के भीड भारे बाजार में बंदमाका हुआ एक के बाद एक मम जबाके हो रहे थे सैंकडों बेस के सुरों लोग मारे जा रहे थे सैंकडों गायल हो रहे थे इन हमलों के तार भी हर बार सीमा पार जुड़े हुए थे लेकिन पहले की सरकार ने क्या किया उन लोगों ने अपनी नीती नहीं बढ़ लिए सिर्फ ग्रह मंत्री बढ़ ले हैं अम नीती बदलनी चाहिए कि ग्रह मंत्री बदलना चाहिए साथ यह अगर पहले की सरकार में दमखम दिखाया होता तो आतंक्यों को उसी भासे में जिवाब दिया होता जो भासा वो समझते हैं तो आज आज आतंग इतना बड़ा जो नासूर बन गया है वो नहीं बन पाता सितंबर 2016 में सर्जिकल स्ट्राइक और इस साल फरवरी में एर स्ट्राइक के बाद आतंग के आँकाओं को समझ आ गया है कि ये पुराने वाला भारत नहीं है भारत की कारवाई के बाद अब वो बुरी तरह बोखलाए हुए हैं देश के सुरक्षावाल हमारे वीर जमान अपना काम कर रहे हैं लेकिन इस देश के अनागरिक के तौर पर हमें भी सतर्क रहना अपना दाईत्वन निभाना है पर दो बुरा है